हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हो? आशा करता हूं आप सभी ठीक हो गए। मैं आपका दोस्त JK pharmacy official YouTube channel. आज हम बात करते हैं injection kitne prakar से लगाए जाते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आते हैं अपनी वीडियो पर। intramuscular injection जो कि 90 डिग्री के एंगल पर लगाया जाता है, मसल्स में ही इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर डिक्लोफेन सोडियम जो कि डेल्टॉइड मसल्स और कुल्लों पर इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। अब बात करते हैं सबक्यूटेनियस इंजेक्शन के बारे में। ये 45 डिग्री के एंगल पर लगाया जाता है और सबक्यूटेनियस टिश्यू में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। डायबिटीज़ के पेशेंट में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। इंसुलिन का इंजेक्शन है ये। intravanis injection जो कि 25 डिग्री के एंगल पर लगाया जाता है और डायरेक्ट वेन में ही इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। मोनोसेफ का इंजेक्शन है ये, डायरेक्ट वेन में या आईवी फ्लूइड द्वारा इसको लगाया जाता है। इंट्राडर्मल इंजेक्शन जो कि एपिडर्मिस स्किन में लगता है और एलर्जी टेस्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है और 10-15 डिग्री के एंगल पर ये लगाया जाता है और पेशेंट को कुछ दिक्कत का सामना ना करना पड़ सके इसलिए इसका एलर्जी टेस्ट किया जाता है। यदि वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जो कि आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।